नमस्कार, DV News की खास खबरों में आपका स्वागत है। पिछले कई महीनों से केंद्र सरकार भारत में धार्मिक स्थानों के पर्यटन पर काफी जोर दे रही है। इसी कड़ी में gujarat सरकार ने एक कदम आगे बढ़ाते हुए submarine से पर्यटन की योजना बनाई है। gujarat सरकार ने हाल ही में मझगांव डॉक के साथ एक MOU sign किया है। इसके अनुसार भगवान श्री कृष्ण की नगरी dwarka में समुद्री किनारे पर submarine से पर्यटन शुरू किया जाएगा। भारत में ऐसा पहली बार होने जा रहा है जब समुद्र के नीचे submarine से लोग पर्यटन का लुत्फ उठा सकेंगे। इसके साथ ही dwarka में submarine से लोगों को समुद्र के अंदर की दुनिया को देखने का मौका भी मिलेगा। gujarat सरकार की ये पहल काफी खास होने जा रही है। माना जा रहा है कि साल 2024 यानी इस साल की दिवाली तक इस प्रोजेक्ट को साकार करने का लक्ष्य है, जिसमें submarine में बैठकर समुद्र में 100 मीटर नीचे तक पर्यटकों को ले जाया जाएगा। इसी के साथ समुद्र के नीचे लोग अंडर वाटर मरीन लाइफ का मजा ले पाएंगे। gujarat पर्यटन के MD Saurabh Pardi ने बताया कि ये अपने आप में एक अलग तरह का प्रोजेक्ट है। उन्होंने कहा कि इस प्रोजेक्ट की मदद से समुद्री पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा। इसका मुख्य लक्ष्य gujarat में पर्यटन को बढ़ावा देने के साथ ही वहां धार्मिक स्थान पर आ रहे पर्यटकों और धार्मिक सुविधाएं देना है। मिली जानकारी के मुताबिक submarine में एक साथ 24 पर्यटकों के बैठने की व्यवस्था होगी और इसे दो अनुभवी पायलट और प्रोफेशनल क्रू के साथ भेजा जाएगा। बताया गया है कि पानी के 300 फीट नीचे dwarka आइलैंड की समुद्री विशेषताएं देखने को मिलेंगी। submarine में बैठे हर व्यक्ति के पास व्यू विंडो रहेगी, यानी कि वो खिड़की पर बैठकर बेहद करीब से इस नज़ारे का लुत्फ उठा सकेगा।